नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारी YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम हिंदी व्याकरण से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेकर आए हैं। साथियों, छत्तीसगढ़ में आने वाली भर्ती है शिक्षक भर्ती, जिसमें सहायक शिक्षक और शिक्षक की भर्ती होनी है। दोनों में ही हिंदी से प्रश्न पूछे जाते हैं। हाल ही में आप लोगों ने छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा दिलाया होगा। छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता और शिक्षक का सिलेबस लगभग सेम है और हिंदी से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और वीडियो के लिंक अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है? एक बार और पढ़िएगा, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है से किस कारक की विभक्ति है? ऑप्शन एक बार देख लेते हैं, अधिकरण, संप्रदान, करण और अपादान। देखिएगा, कर्ता ने कर्म को करण से, तो करण से, तो यहाँ पर करण विभक्ति लगी है, तो ऑप्शन सी सही होगा। माँ ने बच्चे को सुलाया, इस वाक्य में को किस कारक की विभक्ति है? को। माँ ने बच्चे को सुलाया, कर्ता ने कर्म को, कर्म को, तो यहाँ पर होगा कर्म कारक। अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? ऑप्शन को देखिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अध्यापक का स्त्रीलिंग अध्यापिका है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? ऑप्शन देखिएगा, नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप नायिका हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? सही जवाब है महाशया, ऑप्शन सी। नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? नेता शब्द का स्त्रीलिंग नेत्री है, ऑप्शन ए सही होगा। दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है?
इसका सही जवाब है ऑप्शन डी दात्री। इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? सही जवाब होगा इंद्रानी, ऑप्शन सी। इया का उच्चारण स्थान क्या है? दंत, दंतालु, तालु, मूर्धा। इया शब्द का उच्चारण तालु है, तालु में इया का उच्चारण होता है। उ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? उ ध्वनि का उच्चारण स्थान ओष्ठ है। विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन देखते हैं, 2, 4, 6, 3। विशेषण के कुल 4 भेद है, जिसमें गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण, सर्वनामिक विशेषण। तो कुल 4 प्रकार के विशेषण होते हैं। सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? सर्वनाम के 6 भेद है, जिसमें पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? 2, 4, 5 और 7। उत्पत्ति की दृष्टि से शब्द के 4 भेद हैं, जिसमें तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? ऑप्शन देखते हैं, 2, 3, 4 और 5। रचना की दृष्टि से शब्दों के 3 भेद है, जिसमें रूढ़, जिसे हम मूल भी कहते हैं, उदाहरण के रूप में हवा और पानी, इसे और हम विभक्त नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते। उसके बाद है यौगिक। यौगिक में पाठशाला, इसे हम अलग कर सकते हैं, पाठ अलग होगा और शाला अलग हो सकता है। योगरूढ़, योगरूढ़ का मतलब होता है ये जो है किसी अन्य के बारे में, किसी तीसरे के बारे में बताता है, जैसे बहुव्रीहि समास में होता है। जैसे पंकज, पंकज का मतलब होता है कमल। दशानन का मतलब होता है रावण। लंबोदर, जिसका पेट लंबा हो, अर्थात गणेश। तो ये जो है योगरूढ़ है। संज्ञा के भेद हैं। संज्ञा के कुल 5 भेद है, जिसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा।
विकारी और अविकारी शब्दों के कितने भेद हैं? विकारी और अविकारी शब्दों के 8 भेद हैं। इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? कृपा, जाति, नमक और कुलीन। तो सही जवाब होगा कुलीन। यथा समय समास है था समय समय के अनुसार। जब उपसर्ग आए तब वहाँ होता है अव्ययी भाव समास। तो इसका सही जवाब होगा समय के साथ अव्ययी भाव समास। प्रत्येक समास है तो यहाँ पर प्रति धन एक होगा, तो प्रति क्या है? उपसर्ग है, तो यहाँ पर भी अव्ययी भाव समास होगा। तिरंगा है कर्मधारय समास जिसमें दोनों पद प्रधान होता है। बहुव्रीहि समास जो किसी तीसरे के बारे में बताता है, अन्य के बारे में बताता है। तिरंगा अर्थात तीन रंगों वाला, ये बहुव्रीहि समास होगा। द्वंद्व समास जिसमें दोनों पद बराबर हो। कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो इसका सही जवाब है सी, कवयित्री। सूर्य का स्त्रीलिंग रूप क्या है? इसका सही जवाब है सूर्या। पेड़ से फल गिरा, इस वाक्य में से किस कारक विभक्ति है? संबंध, अपादान, संप्रदान, अधिकरण। तो यहाँ पर अपादान होगा क्योंकि अलग होने के अर्थ में हम प्रयोग करते हैं, तो इसका सही जवाब होगा अपादान। Thank you दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा।